नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। तो उत्तराखंड लेक्चरर के फर्स्ट पेपर स्क्रीनिंग टेस्ट में हम उत्तराखंड स्पेशल को लेकर चल रहे हैं और आज हम देखेंगे उद्योग एवं औद्योगिक ढांचों को, उत्तराखंड राज्य के प्रमुख उद्योग एवं औद्योगिक क्षेत्र। ठीक है, तो ये देखिए उत्तरकाशी, उत्तरकाशी में यहाँ पे एक भी आपको औद्योगिक क्षेत्र नहीं दिखाई दे रहा है। रुद्रप्रयाग में एक भी यहाँ फैक्ट्री या कारखाने नहीं दिखाई दे रहे हैं। चमोली में भी देखिए, टिहरी गढ़वाल में भी, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव जोन है, इसकी वजह से यहाँ पे नहीं है। लेकिन देहरादून में देखिए, उद्योग में देखिए सिडकुल है यहाँ पे, आईटी पार्क है और इसके बाद है आपका डील रायपुर, है ना। उसके बाद हरिद्वार में देखिए बी एच ई एल है रानीपुर में, हरिद्वार के रानीपुर में, ठीक है। पौड़ी गढ़वाल में कई उद्योग, औद्योगिक दृष्टि से कई चीज़ें यहाँ पे हैं। देखिए Garhwal motors owners union limited Kotdwar, ठीक है। उसके बाद है भारत इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक लिमिटेड कोटद्वार और उसके बाद है चाय की फैक्ट्री गडोली, ठीक है, चाय की फैक्ट्री कहाँ है? गडोली में। उसके बाद उधम सिंह नगर में देखिए सूती वस्त्र मिल कुशीनगर। उसके बाद देखिए जीबी पंत चीनी मिल, ठीक, कागज उद्योग और आईटीबीटी पंतनगर, ठीक है, उधम सिंह नगर में। उसके बाद नैनीताल में देखिए H M T Ranibagh, H M T की जो फैक्ट्री है रानीबाग में वो अब बंद हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद देखिए नैनीताल में है कागज कारखाना लाल कुआँ में, ठीक है, पेप, सेंचुरी पेपर मिल है, कहाँ है ये? रानीगंज में, ठीक है, सेंचुरी पल्प एवं पेपर बोर्ड। और जो कागज का कारखाना है पेपर मिल भी कहते हैं उसको, ये कहाँ है आपका? लाल कुआँ में। सेंचुरी पल्प एवं पेपर बोर्ड कहाँ है? रानीगंज में। कत्था फैक्ट्री हल्द्वानी नैनीताल में है। कुमाऊं मंडल विकास निगम नैनीताल में है और राज्य स्तरीय डेयरी प्रशिक्षण संस्थान का है लाल कुआँ में है। तो ये मुख्य रूप से यहाँ पे उद्योग हैं, औद्योगिक क्षेत्र हैं यहाँ के, ठीक है। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद देखिए उत्तराखंड में सूचना प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी जिसे आईटीबीटी पार्क स्थापित किया गया है, तो ये कहाँ किया गया है? सहस्त्रधारा में, पंतनगर में, हरिद्वार में या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अभी हमने आईटीबीटी पार्क जो है देखा था, वो कहाँ देखा था आपका? पंतनगर में, ठीक है। और उत्तराखंड में ताम्र नगरी है? तो उत्तराखंड में अल्मोड़ा, उत्तरकाशी, रुद्रपुर या फिर पौड़ी। तो ये आपके कहाँ है? अल्मोड़ा में, ठीक है। बहुत क्लियर नहीं आया है लेकिन आ, फिर भी पढ़ने में आ रहा है, आप थोड़ा सा देख लीजिए। उत्तराखंड में हथकरघा और हस्तशिल्प विकास परिषद जिस क्षेत्र में है आ, किस नाम से उत्पादों का क्या करती है, विक्रय करती है? तो है हिमाद्री। ये बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट है और हिमाद्री नाम से, ठीक है। किस नाम से करती है? हिमाद्री नाम से। उसके बाद देखिए उत्तराखंड में उगाया जाने वाला अनाज मड़ुआ कोदा का निर्यात अधिकांश किस देश में किया जा रहा है? तो संयुक्त राज्य America, Great Britain, Singapore, Japan. तो ये कहाँ किया जा रहा है? ग्रेट ब्रिटेन में, ठीक है। मड़ुआ का निर्यात जो है सर्वाधिक जापान को किया जाता था। वर्तमान में यूरोपीय देश में इसका सर्वाधिक आय सर्वाधिक आयातक देश है, ठीक है। उत्तरांचल में कागज का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ है? तो लालकुआं में, हरिद्वार में, खटीमा में या चकराता में? तो लालकुआं में। उत्तरांचल में कागज का सबसे बड़ा कारखाना जो है लालकुआं नैनीताल में स्थित है और लालकुआं नगर में की बसावट सन अठारह सौ में हुई, जब काठगोदाम तक रेल पटरी बिछाते हुए यहाँ रेलवे यातायात शुरू हुआ। इस क्षेत्र में कुओं की संख्या अधिक है। उन कुओं का रंग कैसा होता था? लाल होता था, इसकी वजह से इसका नाम पड़ा लाल कुआँ, ठीक है। लाल कुआँ क्षेत्र में कुओं कुओं की संख्या बहुत ज़्यादा थी और कुओं को कुओं का जो कलर था वो कैसा होता था? लाल रंग का, इसकी वजह से उसका नाम जो है लाल कुआँ पड़ा। उत्तरांचल में निम्नलिखित में से कत्था फैक्ट्री कहाँ स्थित है? नैनीडांडा पौड़ी गढ़वाल में, हल्द्वानी में और बहा बहादराबाद हरिद्वार में या लच्छीवाला देहरादून में? तो ये आपका हल्द्वानी नैनीताल में कत्था फैक्ट्री स्थित है, ठीक है। यहाँ खैर के पेड़ से प्राप्त कर अनेक विधि का इस्तेमाल कर क्या कहते हैं, कत्था बनाया जाता है, ठीक है। उत्तरांचल में Hindustan machine tools H M T factory कहाँ स्थित है? हरिद्वार में, देहरादून में, नैनीताल में या फिर कोटद्वार में? तो रानीबाग नैनीताल में ये जो है एच एम टी फैक्ट्री स्थित है और अभी क्या है ये बंद हो गई है, है ना। वर्तमान में ये फैक्ट्री बंद हो चुकी है। उत्तरांचल में Hindustan machine tools factory Ranibagh Nainital में स्थित है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स कोटद्वार में, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड हरिद्वार में और इंडियन ड्रग एवं फार्मास्यूटिकल ऋषिकेश में है, है ना। वर्तमान में क्या है ये बंद हो गई है। Deal Raipur Dehradun, auto electronics Raipur Dehradun में और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री रायपुर देहरादून में स्थित है। निम्नलिखित में से उत्तरांचल के किन फल उत्पादक जिलों को भारत सरकार ने नीची लीची निर्यातक जोन में सम्मिलित किया गया? उधम सिंह नगर, देहरादून, नैनीताल और उपरोक्त सभी। तो देहरादून को। देहरादून उत्तराखंड राज्य में प्रमुख फल उत्पादक जिलों में से एक है और भारत सरकार ने उसे जीली लीची निर्यातक जोन में शामिल किया है और इससे नैनीताल उधम सिंह नगर को भी क्या किया गया है, शामिल किया गया है लीची निर्यातक के रूप में, ठीक है। जनपद पिथौरागढ़ में एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर स्थित स्थान जहाँ ऊनी वस्तुएँ, शाल, कालीन, पंखी, पश्मीना, दुसाले और जड़ी बूटियाँ इत्यादि मिलती है, उसका नाम है ग्वालदम, जोशीमठ, मुनस्यारी या फिर माना। तो मुनस्यारी में मुनिश्यार मतलब मुनि का शेरा, यानी कि तपस्वियों का तप स्थल होने के कारण संभवतः इसका नाम मुनिश मुनस्यारी पड़ा। मुनस्यारी जनपद पिथौरागढ़ से एक सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मुनस्यारी में ऊनी वस्तुएँ, साल, दन, कालीन, पंखी, पश्मीना, दुसाले, जड़ी बूटियाँ आदि मिलती हैं। यहाँ से रालम, नामिक और मिलमगेशिप को रास्ता जाता है। Which one of the following place is not associated with the SIDCUL? निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सिडकुल से संबंधित नहीं है? रुड़की, सेलाकुलाई, सितारगंज और हरिद्वार। तो सेलाकुलाई, ठीक है, सेलाकुलाई सॉरी, अच्छा ठीक है, कौन सा नहीं है? रुड़की, सॉरी सेलाकुलाई नहीं रुड़की। सेलाकुलाई, सितारगंज और हरिद्वार में तो सिडकुल है और रुड़की में सिडकुल नहीं है, ठीक है। तो सेलाकुलाई, सितारगंज, हरिद्वार का संबंध जो है सिडकुल से है, जबकि रुड़की का संबंध सिडकुल से नहीं है। पूंजी निवेश एवं अवस्थापना सुविधाओं के विकास हेतु राज्य औद्योगिक विकास के लिए सिडकुल सात एकीकृत एकीकृत जिलों का समूह है, जिसमें पंतनगर, हरिद्वार, देहरादून, सेलाकुलाई, कोटद्वार, सितारगंज और काशीपुर शामिल है। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। कुमाऊं मंडल विकास निगम, तो कुमाऊं मंडल विकास निगम कहाँ है? किच्छा में, ठीक है। जीबी पंत चीनी मिल कहाँ है? तो जीबी पंत चीनी मिल जो है वो आपके है जीबी पंत चीनी मिल किच्छा में। कुमाऊं मंडल विकास निगम नैनीताल में है और आपका है एचएमटी घड़ी इकाई रानीबाग में है और बी एच ई एल कहाँ है आपका? हरिद्वार में है, ठीक है। तो कुमाऊं मंडल विकास निगम कहाँ है? नैनीताल में। और जीबी पंत चीनी मिल कहाँ है? किच्छा में। और इसका मतलब कौन सा आंसर सही है आपका? डी वाला। Which one among the following is not situated in Uttarakhand? Uttarakhand में अवस्थित नहीं है। B H E L, Bharat heavy electricals limited, Hindustan machine tools, I D P L, और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है वो उत्तराखंड में नहीं है। Bharat heavy electricals limited, Hindustan machine tools, IP IDPL Uttarakhand राज्य में स्थित है, जबकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भारत का एक सार्वजनिक प्रतिष्ठान है जो हवाई संयंत्र का निर्माण करता है। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसका स्थापना जो है 1940 में की गई थी। पौन टूटी वॉज, पौन टूटी थी, एक मूर्ति, एक कर, एक सिक्का, एक इमारत। तो पौन टूटी जो है आयात निर्यात कर था। क्या था? आयात निर्यात कर, जो व्यापारियों से लिया जाता था। ठीक है, पौन टूटी एक कर है, कर था जो व्यापारियों से लिया जाता था। उत्तराखंड में आईटी पार्क स्थित है, तो आईटी पार्क जो है वो कहाँ है? हरिद्वार में, रुद्रपुर में, हल्द्वानी में या देहरादून में? तो देहरादून में। आईटी पार्क कहाँ है? देहरादून में। देहरादून में IT park ITES, BPO आदि के क्षेत्र में अपने व्यवसाय को व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए वाले छोटे, मध्यम और बड़े आकार वाले संगठनों को प्रोत्साहन व तकनीक का तकनीक प्रदान करता है। इसका उद्देश्य जो है सूचना प्रौद्योगिकी के अवसर, सूचना प्रौद्योगिकी में आईटी में क्या करना है? अवसर प्रदान करना है। ठीक है, अब सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। मुक्तेश्वर, तो मुक्तेश्वर जो है भारतीय वेटनरी शोध, पटवा टांगर, तो पटवा टांगर में है मैग्नेसाइट की फैक्ट्री। रामगढ़ जो है, रामगढ़ में जो है टीका फैक्ट्री, और झिरोली जो है वो क्या है? फन फल संरक्षण केंद्र। ठीक है, तो ये देखिए मुक्तेश्वर में भारतीय वेटनरी शोध संस्थान, पटवा नगर में है मैग्नेसाइट फैक्ट्री, रामगढ़ में है टीका फैक्ट्री और झिरौली में है फन फल संरक्षण केंद्र। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड स्थित है हरिद्वार में, कोटद्वार में, नैनीताल में या टिहरी में? तो कोटद्वार में। कागज उद्योग के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो देहरादून, टिहरी, उधम सिंह नगर, पौड़ी। उधम सिंह नगर। उत्तराखंड में निम्नलिखित स्थानों में से कत्था फैक्ट्री है। नैनी डांडा पौड़ी गढ़वाल में, हल्द्वानी नैनीताल में, लच्छीवाला देहरादून में, बहादराबाद हरिद्वार में। तो हल्द्वानी नैनीताल में। उत्तराखंड में कत्था फैक्ट्री हल्द्वानी नैनीताल में स्थित है और हल्द्वानी उत्तराखंड राज्य में निम्नलिखित जिले में से स्थित एक प्रसिद्ध नगर है। हल्द्वानी को कुमाऊं का प्रवेश द्वार कहा जाता है। हल्द्वानी शहर की स्थापना 1934 में हुई थी। उत्तराखंड में हिंदुस्तान मशीन टूल्स का कारखाना कहाँ स्थित है? रायपुर देहरादून में, रानीबाग नैनीताल में, कोटद्वार में या हरिद्वार में? तो रानीबाग नैनीताल में।
उत्तराखंड में machine, Hindustan machine tools H M T उपक्रम का कारखाना रानीबाग में स्थित है। हिंदुस्तान मशीन टूल्स भारत का एक सार्वजनिक क्षेत्र का की निर्, विनिर्माण कंपनी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई। हिंदुस्तान मशीन टूल्स देश भर में कुल नौ विनिर्माण निर्माण इकाइयाँ हैं जो निम्न है। श्रीनगर, पिंजौर हरियाणा, मोहाली पंजाब, रानीबाग उत्तराखंड, अजमेर राजस्थान, हैदराबाद तेलंगाना, तुमकुरु कर्नाटक, बेंगलुरु कर्नाटक और एर्नाकुलम केरल। हिंदुस्तान मशीन टूल उद्योग स्थित है रानीबाग में, रानीपुर में, हरिपुर में या राय रानीबाग में। क्या है? नैनीताल ज़िले में। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड स्थित है कोटद्वार में, हरिद्वार में, नैनीताल में या इनमें से कोई नहीं तो कोटद्वार में। उत्तराखंड में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कहाँ स्थित है? हरिद्वार, कोटद्वार, पौड़ी गढ़वाल, नैनीताल या देहरादून में। तो आपके है कोटद्वार, पौड़ी गढ़वाल में। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ठीक है। और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कोटद्वार पौड़ी गढ़वाल में स्थित है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड रक्षा मंत्रालय के अवधि एक सैन्य व एवं नागरिक उपकरण उपकरणों के निर्माण करने वाली संस्था है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन ईस्वी बेंगलुरु में हुई थी। उत्तराखंड में हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड स्थित है। हरिद्वार में हरिद्वार में, देहरादून में, रानीबाग में या ऋषिकेश में। तो ये आपके स्थित है रानीबाग नैनीताल में। उत्तराखंड में Hindustan machine tools limited Ranibagh Nainital में स्थित है। हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड की स्थापना भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की गई थी और यह कंपनी घड़ी, ट्रैक्टर, सांचों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। इसकी पाँच अनुषंगी कंपनियाँ एवं नौ विनिर्माण कंपनियाँ हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा कोर्स से सही उत्तर चुनिए। उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में पर्यटन की भूमिका महत्वपूर्ण हो सकती है। उत्तराखंड में अनेक पर्यटन स्थल हैं। ठीक है, तो ए आर दोनों सही है। ए आर का सही व्याख्या करता है, दोनों ही सही हैं। उत्तराखंड में अर, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में पर्यटन की भूमिका जो है महत्वपूर्ण हो सकती है और उत्तराखंड में अनेक पर्यटन स्थल हैं, तो दोनों ही क्या है, सही हैं। निम्नलिखित में से उत्तराखंड में के सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों का शीर्ष निकाय कौन सा है? तो ये है state industrial development corporation of Uttarakhand limited, state industrial area, Indian associated of Uttarakhand, special economic zone of Uttarakhand. तो ये आपका state industrial development corporation of Uttarakhand limited, ठीक है। और इसको हम क्या कहते हैं? SIDCUL, S I D C U L, SIDCUL, state industrial development corporation of Uttarakhand limited, ठीक है। उत्तराखंड के सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योगों का शीर्ष निकाय है। यह निम्न गढ़वाल व कुमाऊं के पर्वतीय क्षेत्र के हाथ से बने कागज़ के का प्रयोग का वर्णन मिलता है। सेरिंग ने, वॉल्टन ने, ट्रेल ने या फिर जॉनसन ने तो वॉल्टन ने। गढ़वाल व कुमाऊं के पर्वतीय क्षेत्र में हाथ से बने कागज़ का प्रयोग का वर्णन वॉल्टन ने किया है। वर्ष 2017 में उत्तराखंड राज्य में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में क्षेत्र के योगदान का घटते क्रम में सही अनुक्रम, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और प्राथमिक क्षेत्र। तो ए वाला सही होगा, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र और प्राथमिक क्षेत्र। उत्तराखंड में राज्य स्तरीय डेयरी प्रशिक्षण संस्थान है, देहरादून में, अल्मोड़ा में, लालकुआं में या हरिद्वार में। तो यह है आपका लालकुआं में। उत्तराखंड की स्थापना के पश्चात इसकी आय में तृतीय क्षेत्र का योगदान स्थिर है, बढ़ रहा है, घट रहा है, अवस्थिर है। तो बढ़ रहा है। उत्तराखंड की स्थापना के पश्चात इसकी आय में तृतीय क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा है। अदृश्य सेवाओं को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है तथा सेवाओं के उत्पाद में संलग्न संस्थागत संरचना को तृतीय क्षेत्र कहा जाता है। होटल, रेस्टोरेंट, व्यापार, बैंकिंग, बीमा, लोक प्रशासन एवं प्रतिरक्षा तथा अन्य सेवाएँ, ठीक है। निम्न में से कौन सा संस्थान कोटद्वार में स्थित है? Bharat electronics limited, Hindustan machine tools, Bharat heavy electricals और डील। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कोटद्वार में स्थित है, ठीक है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। अब देखिए इंडियन मेडिसन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड आपका कहाँ है? तो इंडियन मोहान अल्मोड़ा में। हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड कहाँ है? रानीबाग में, जिसे एच एम टी कहते हैं। डील जो है वो रायपुर में है और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कहाँ है? कोटद्वार में। तो ये सारे आंसर क्या है? सुम्मिलित हैं। हिंदुस्तान मशीन टूल्स स्थित है उधम सिंह नगर में, नैनीताल में, हरिद्वार में, देहरादून में। तो ये आपका नैनीताल में। उत्तराखंड में पीतल नगरी की स्थापना की जा सकती है बाजपुर में, रुद्रपुर में, पिथौरागढ़ में, अल्मोड़ा में। अल्मोड़ा में। उत्तराखंड में पीतल नगरी की स्थापना अल्मोड़ा शहर के रूप में स्थापित की जा रही है। इसमें इस व्यवसाय में शिल्पकार जनजाति पारंपरिक रूप से क्या है, जुड़े हुए हैं। उत्तराखंड राज्य में सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल है रुड़की में, रुद्रपुर में, काशीपुर में या फिर सितारगंज में। तो ये आपका काशीपुर में।
उत्तराखंड में सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल काशीपुर में है। आज़ादी से पहले यहाँ विदेशी कपड़ों की मंडी थी। जापान, चीन व इंग्लैंड के कपड़े यहाँ आते थे। यहाँ से इनका व्यापार तिब्बत को होता था। उत्तराखंड के सर्वाधिक कागज़ उद्योग स्थित है काठगोदाम में, अल्मोड़ा में, लाल कुआँ में, काशीपुर में। तो ये आपके लाल कुआँ में। सिडकुल का तात्पर्य क्या है? राज्य औद्योगिक विकास परिषद लिमिटेड, राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड, राज्य भूमिका रूप व्यवसाय विकास निगम लिमिटेड, राज्य भूमिका रूप व्यवसाय व्यवस्था विकास परिषद लिमिटेड। ठीक है, तो ये आपका है राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड। ठीक है, सिडकुल का अर्थ होता है राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड। नैनीताल जनपद में कौन सा उद्योग स्थित स्थित है? तो एच एम टी बहुत बार आ चुका है और बहुत बार पूछा जाता है, तो इसलिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ठीक है, स्वतंत्रता से पूर्व उत्तरांचल में व्यापार कैसे किया जाता था? मेलों द्वारा, प्रदर्शनियों द्वारा, मध्यस्थों द्वारा, तो सभी के द्वारा यहाँ पे व्यापार किया जाता था। उत्तरांचल में हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा को उत्पादित करने में कौन सा कच्चा माल प्रयोग में लाया जाता था? बांस, रिंगाल, चीड़ वृक्ष की छाल, पांगड़ वृक्ष की लकड़ी। तो रिंगाल। 26 मार्च 2003 को राज्य सरकार द्वारा नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई। इस नीति के प्रमुख उद्देश्य क्या थे? रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध कराना, निवेशकों को आमंत्रित करके करने के लिए मैत्रीपूर्ण वातावरण, पर्यटन को फोकस एरिया के रूप में प्रोत्साहित करना, सभी। Garhwal motor owners union limited established in 1941 AD. Garhwal motors owners union limited की स्थापना 1941 में हुई। पौड़ी में, देहरादून में, कोटद्वार में या कर्णप्रयाग में? तो ये हुई आपके कोटद्वार में। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक को देखेंगे, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। तो उत्तराखंड राज्य में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज जो हैं वो हैं आपके उत्तरकाशी में ज़ीरो परसेंट ज़ीरो प्रतिशत खनिज है, सॉरी खनिज एवं ऊर्जा संसाधन उत्तराखंड राज्य में पाए जाने वाले खनिज जो है आपका, ठीक है। तो उत्तरकाशी में आपको हम तांबा पाया जाता है। उत्तरकाशी में क्या पाया जाता है? तांबा, ठीक है। चमोली में जो है वो चूना पत्थर और तांबा दोनों पाया जाता है और पिथौरागढ़ में चूना पत्थर पाया जाता है और थोड़ा बहुत मात्रा में आपका तांबा भी पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए चमोली में चांदी, पिथौरागढ़ में भी चांदी, ठीक है, चांदी, चूना पत्थर और तांबा, चांदी, चूना पत्थर और तांबा। बागेश्वर में चांदी, ठीक है, अल्मोड़ा में तांबा और आपका है मैग्नेसाइट और आपका है ग्रेफाइट, ठीक है। अल्मोड़ा में कित क्या क्या है? तांबा, मैग्नेसाइट और ग्रेफाइट। नैनीताल में आपका है रॉक फॉस्फेट और है ग्रेफाइट और है आपका लॉयस्क और यहाँ पे मिलता है जिप्सम और यहाँ पे मिलता है तांबा, ठीक है। उधम सिंह नगर में कुछ नहीं है, चंपावत में कुछ नहीं है, हरिद्वार में कुछ नहीं है। अब देखिए पौड़ी गढ़वाल में, तो पौड़ी गढ़वाल में आपका जिप्सम, ठीक है, उसके बाद है लॉयस्क, उसके बाद है आपका ग्रेफाइट और उसके बाद है तांबा, ठीक है। उसके बाद आता है आपका टिहरी गढ़वाल, तो टिहरी गढ़वाल में है हमारा रॉक फॉस्फेट, ठीक है। सबसे पहले क्या है? रॉक फॉस्फेट, उसके बाद यहाँ मिलता है चूना पत्थर, उसके बाद यहाँ मिलता है जिप्सम और इसके बाद यहाँ मिलता है लॉयस्क। अब देखिए देहरादून में, देहरादून में मिलता है चूना पत्थर, उसके बाद यहाँ मिलता है आपका रॉक फॉस्फेट, फिर यहाँ मिलता है आपका तांबा, उसके बाद यहाँ मिलता है जिप्सम और उसके बाद यहाँ मिलता है लॉयस्क, ठीक है। तो ये मुख्य यहाँ के जिले हैं जहाँ पे महत्वपूर्ण खनिज जो है मिलते हैं। उसके बाद आते हैं हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। तो बैराइट्स खनिज उत्तराखंड के किस जनपद में पाया जाता है? तो ये देहरादून में, उत्तरकाशी में, नैनीताल में या पौड़ी गढ़वाल में? तो ये पाया जाता है आपके देहरादून में, ठीक है। बैराइट्स खनिज उत्पादन देहरादून जनपद से प्राप्त किया जाता है। उसके अलावा जो है लाइमस्टोन, लाइम लाइमस्टोन जो है देहरादून, टिहरी गढ़वाल और पिथौरागढ़ से प्राप्त किया जाता है। डोलोमाइट देहरादून, टिहरी गढ़वाल और पिथौरागढ़ से, डोलोमाइट और लाइमस्टोन दोनों ही देहरादून, टिहरी गढ़वाल और पिथौरागढ़ से प्राप्त किया जाता है। मैग्नेसाइट जो है बागेश्वर, चमोली और पिथौरागढ़ से। फास्फोरस जो है देहरादून, टिहरी गढ़वाल। ग्रेफाइट अल्मोड़ा और नैनीताल से। स्लेट्स उत्तरकाशी, नैनीताल, पौड़ी गढ़वाल। लोहा नैनीताल और चमोली। उत्तराखंड के किस संस्तर में चूने का पत्थर पाया जाता है? नागथात, कोल, बिलानी, चांदपुर। तो ये है आपका coal. Which minerals is mainly found in Jhirauli, Bageshwar and Chandak, Pithoragarh? तो पिथौरागढ़ और झिरौली से क्या मिलता है? तो यहाँ से मिलता है आपका मैग्नेसाइट।
ठीक है, मैग्नेसाइट उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं मंडल में अल्मोड़ा, झिरौली, बागेश्वर, चांडक, पिथौरागढ़ और गढ़वाल मंडल के चमोली में काफी अधिक मात्रा में मिलता है। फिर है Koderma is famous for which minerals. Koderma किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क, अभ्रक, जिप्सम, बॉक्साइट। तो ये है आपका अकबर अभ्रक यानी कि माइका, माइका के लिए प्रसिद्ध है। कोडरमा अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है और यह झारखंड राज्य में स्थित है। इसे भारत की माइका कैपिटल या अभ्रक नगरी के रूप में जाना जाता है। कोडरमा झारखंड के उन जिलों में से एक है जो प्रचुर मात्रा में प्राकृतिक संसाधनों और खनिज संपदा से क्या है, संपन्न है। अभ्रक, क्वार्ट्जाइट, क्वार्ट्ज, फेल्सपार आदि के साथ साथ यहाँ रेत, भवन निर्माण सामग्री भी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। ठीक है, निम्न में से कौन सा जिला समूह उत्तराखंड में मैग्नेसाइट भंडारण का सही क्रम दर्शाता है? तो ये आपका बागेश्वर, पिथौरागढ़, चमोली, देहरादून, टिहरी गढ़वाल, बागेश्वर, उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, नैनीताल, चंपावत, उधम सिंह नगर और पौड़ी गढ़वाल। तो ये आपका है बागेश्वर, पिथौरागढ़ और चमोली। उत्तराखंड में मैग्नेसाइट भंडारक का सही क्रम बागेश्वर, पिथौरागढ़ और Chamoli. Among the following which one of the main source of energy in Uttarakhand? Uttarakhand में निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है? तो थर्मल पावर, तापीय ऊर्जा, प्राकृतिक gas, natural gas, hydro power, जल विद्युत ऊर्जा या फिर भूतापीय ऊर्जा, जियोथर्मल पावर। तो ये आपका हाइड्रो पावर, जल विद्युत ऊर्जा। ठीक है, उत्तराखंड में खनिज, कोयला, पेट्रोलियम आदि की कमी होते हुए भी जल का अपार भंडार है, जिस कारण जल विद्युत की व्यापक संभावनाएँ हैं। प्रदेश की अधिकतम ऊर्जा आवश्यकता जलपूर्ति से ही होती है। चांदी किस जिले में पाई जाती है? देहरादून, नैनीताल, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा। तो चांदी जो है अल्मोड़ा में पाई जाती है। उत्तराखंड राज्य में खनिज संपदा भंडारण की दृष्टि से मध्यम श्रेणी का राज्य है। राज्य में पाए जाने वाले कुछ प्रमुख खनिज निम्नवत है। सोना, यह शारदा और रामगंगा नदी के बालू में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त अलकनंदा और पिंडार नदी के बालू में भी पाया जाता है। चांदी राज्य में, राज्य के अल्मोड़ा जिले में कुछ मात्रा में चांदी पाई जाती है। टिन चमोली में टिन धातु पाई जाती है। यूरेनियम टिहरी गढ़वाल में यूरेनियम की उपलब्धता के संकेत मिले हैं। उसके बाद है ग्रेफाइट, अल्मोड़ा, पौड़ी गढ़वाल, देहरादून, नैनीताल जिलों में क्या है, ग्रेफाइट पाया जाता है। इनमें से कौन सा खनिज उत्तराखंड में पाया जाता है? चूना पत्थर, जिप्सम, ग्रेफाइट या सभी? सभी पाया जाता है। ठीक है, उत्तराखंड में निम्नलिखित खनिज पदार्थ पाए जाते हैं: चूना पत्थर, ग्रेफाइट, जिप्सम, मैग्नेसाइट, टॉक यानी कि सोप स्टोन, फास्फोरस और डोलोमाइट, फॉस्फेट, फास्फोरस और डोलोमाइट।
सही युग्म का चयन करना है। अल्मोड़ा तांबा के लिए तो ये सही है, कोडरमा पेट्रोलियम के लिए नहीं, जबकि हरिद्वार जो है चांदी के लिए नहीं, और इनमें से कोई नहीं। तो अल्मोड़ा तांबे के लिए क्या है यहाँ पे प्रसिद्ध है और इसे तांबा नगरी भी कहा जाता है। राज्य स्तरीय ऊर्जा पार्क स्थित है देहरादून में, हरिद्वार में, उधम सिंह नगर में या चमोली में? तो देहरादून में। निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी उत्तराखंड में ऊर्जा के क्षेत्र में कार्यरत नहीं है? तो यह है उत्तराखंड पर्यटन विकास एजेंसी। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक को लेके आते हैं, परिवहन व्यवस्था। परिवहन व्यवस्था को हम।